हेई गाईज वेलकम टू माई चैनल बेस रीज तो आज मैं आप लोगों सब बलड ऑक्सिजन साचुरेशन एस प्यू टू इंडिकिर्टर की चार्ट पर डिस्क्स करने वाली हूँ इसमें हम जाने की बलड ऑक्सिजन साचुरेशन कितना हो ना ची या होता है उक्सिजेल ले काउं में कितनी oxygen की मात्रा यह percentage के बेस पर basement की जाती है अगर आपका oxygen level 98 to 100% है तो आप normal में count होते हैं बढ़िया oxygen मात्रा वाले blood cells और other blood cells के अनपात के बेस पर ही oximeter device oxygen saturation को परतिशत में calculate करती है और display में reading बता दीती यह काम oximeter करता है तो हम जाने के कितना रहना चाहिए oxygen level एक normal person की blood में oxygen का saturation level 98 to 100% normal and 95 to 97 percent infinite tolerance special hardly notice any differences अगर आपका 95 to 97 percent blood oxygen saturation रहता है तो आपको इसमें oxygen level इस बात का संकेत करता है कि आपके lungs में किसी तरह की कोई परेशानी है थर्ड इसमें है 90 to 94 percent आपका blood oxygen saturation low है immediate lifestyle intervention needed 90 to 94 percent वाले patient का अगर blood oxygen saturation low हो जाता है तो आपको उसी टाइम पर डोक्टर से कंसल्ट कर लेना चाहिए right next इसके बाद आता है 90 percent वाले patient का अगर blood oxygen saturation low हो जाता है तो यह critical positions है आपको कंसल्ट कर लेना चाहिए डोक्टर से right 80 percent blood oxygen saturation वाले patient का अगर low हो जाता है तो उसी सर्वाई हाइपोक्सिया and hospitalization needed उसी वक्त आपको hospital में जाना चाहिए डोक्टर से base पर ही दिया गया है जो कि आपका 90 to 100 percent normal में रहता है और 95 to 70 97 percent मतला आपको कुछ indication मिलेगा राइट अगर 90 से 70 percent की बीच में आ जाता है तो यह आपके लिए dangerous हो सकता है उसी वक्त आपको डोक्टर से consult कर लेना चाहिए तो यह oximeter के माध्यम से ही चेक कर सकते हैं यह क्या होती एक clip की तरह होती जिसमें आपको अपने finger मतल पकड़नी होती है और pulse oximeter on करने पर अंदर की और एक light on होगी तो यह आपकी skin पर light छोड़ता है और blood cells के color उसके movement को detect करता है इससे आपके oxygen level का पता करता है तो आज के लिए इतना ही and thank you for watching my video